Hello everyone, PreetBiology YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे Histroy of Cell के बारे में। अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं कि साइंटिस्ट का नाम पूछा जाता है, नेम ऑफ साइंटिस्ट पूछा जाएगा और उन्होंने क्या डिस्कवर किया था, सेल के किस पार्ट को सेल की, अ, डिस्कवर किया था, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये अक्सर NCERT के ही होते हैं, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और इसमें बहुत लोग कंफ्यूज होके क्वेश्चन को गलत करके आते हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं। जो सबसे पहले साइंटिस्ट का नाम दिया हुआ है, अ, सेल चैप्टर में, क्लास 11 की बुक है ये, उसमें सबसे पहला नाम है एंटोन वॉन लूवेनहॉक का नाम है, ठीक है ना, ठीक है, जिन्होंने सबसे पहले देखा था और डिस्क्राइब किया था लाइव सेल के बारे में, ठीक है। एक जीवित सेल के बारे में सबसे पहले किसने बताया था, देखा था। दे-, देखिएगा, एक तो क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है ये ज़रूर पढ़ लिया करिए, किसने देखा था, किसने डिस्क्राइब किया था, किसने नाम दिया था, किसने नोटिस किया था, ऑब्जर्व किया था। ये बहुत, अ, मतलब कि डिपेंड करता है कि वो साइंटिस्ट का नाम है, क्योंकि एक ही साइंटिस्ट ऐसा नहीं होता है कि उस, उसने किसी सेल पे काम किया और उसके बारे में ए टू जेड सब कुछ उसने ढूंढ लिया, है ना, ऐसा नहीं होता है। पहले काम कोई और करता है सेल के बारे में, फिर उसको कुछ और लगता है, कोई हाइपोथेसिस बनाता है, फिर उसका कंफर्मेशन कोई और साइंटिस्ट होता है, तो फिर उसका कोई और नाम देता है। इस तरह करके जो है एक ही मतलब सेल ही की किसी चीज़ के बारे में बहुत साइंटिस्ट मिलके काम करते हैं। इसीलिए जब भी क्वेश्चन आए तो आप ये ज़रूर देख लीजिएगा कि यहाँ क्या लिखा हुआ है, आगे क्या पूछ रहा है। तो अगर ये ऐसा क्वेश्चन पूछता है कि सबसे पहले किसने देखा था और सेल के बारे में सबसे पहले किसने डिस्क्राइब किया था, ठीक है, तो उनका नाम था एंटोन वॉन लूवेनहॉक ने, ठीक है, अ, लीवेनहॉक ने, एंटोन वॉन लीवेनहॉक ने सबसे पहले देखा था और डिस्क्राइब किया था। उसके बाद देखिए यहाँ एक, अ, यहाँ पे जो है वन डाल लीजिए। देखिए मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैं नोट्स नहीं बना पा रही थी, लेकिन मुझे लगा कि, अ, इतना तो कम से कम बता दूं आपको। उसके बाद जो है पहला पॉइंट तो ये आप लिखेंगे साइंटिस्ट के बारे में। देखिए दूसरा पॉइंट यहाँ पे है, दूसरा है रॉबर्ट ब्राउन ने बाद में डिस्कवर किया था किसको, न्यूक्लियस को। ये पूछ सकता है न्यूक्लियस की खोज किसने की थी, तो किसने की थी, रॉबर्ट, अ, रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। उसके बाद यूँ ऐसे ही लिखा हुआ है कि जो माइक्रोस्कोप का जो इन्वेंशन हुआ था और जब उसका इम्प्रूवमेंट हुआ तो इम्प्रूवमेंट होके इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बना और जिसके कारण जो है क्या रिवील हुआ और भी स्ट्रक्चर सेल का अच्छे से पता चला, ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आया। और यहाँ पे कहीं ये नहीं लिखा है कि माइक्रोस्कोप किसने डिस्कवर किया था, ऐसा कुछ करके, ठीक है। याद रखिएगा कि कितना है, रॉबर्ट ब्राउन ने क्या किया था, न्यूक्लियस का डिस्कवरी की थी और जो है कि इन्होंने लीवन हॉक ने लाइफ सेल को देखा था और डिस्क्राइब किया था। उसके बाद है सेल थ्योरी के बारे में। इसमें बहुत लोग कंफ्यूज होके बड़ा गलत करते हैं, कैसे मैं बताती हूँ, पहले इसको देख लीजिए। इन 1838, ठीक है, मथायस और इनका क्या नाम है, मथायस स्लाइडेन, ये एक जर्मन क्या थे, बॉटनिस्ट थे। ध्यान दीजिएगा, यही गलती होती है। जो स्लाइडेन थे वो बॉटनिस्ट थे और वो बॉटनिस्ट थे इसीलिए उन्होंने क्या एग्जामिन किया था, a large number of plant cell. उन्होंने प्लांट सेल को ऑब्जर्व किया था, एग्जामिन किया था और उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया था, all plants are composed of different kinds of cell which form the tissue of the plant. जित, जितने भी प्ला-, जो प्लांट्स हैं वो सब अलग-अलग तरह के सेल से क्या हुए हैं, बने हुए हैं और जो कि क्या बनाते हैं, प्लांट में टिश्यू बनाते हैं। ऐसा बोला था स्लाइडेन ने। स्लाइडेन क्या थे, बॉटनिस्ट थे, उन्होंने प्लांट सेल के बारे में बोला था। उसके बाद क्या था, at about the same time, उसी समय जब ये स्लाइडेन जो थे, जब ये प्लांट सेल के बारे में स्टडी कर रहे थे, उसी समय एक और साइंटिस्ट थे, ठीक है, थियोडोर रे स्वान ने, ठीक है, स्वान ने, ये एक ब्रिटिश जूलॉजिस्ट थे। वो क्या थे, बॉटनिस्ट थे, और स्वान क्या थे, ये जूलॉजिस्ट थे। इन्होंने स्टडी किया था, studied different types of animal cell के बारे में किया था, ठीक है। स्लाइडेन ने प्लांट सेल के बारे में किया था, इन्होंने एनिमल सेल के बारे में किया था और रिपोर्टेड, और उन्होंने क्या रिपोर्ट किया था, उन्होंने रिपोर्ट किया था that cell has had a thin outer layer. Cell के पास एक पतली सी थिन जो है आउटर लेयर है, which is today known as the plasma membrane, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोला जाता है। तो यहाँ पे दो बात निकल के आई कि जो स्लाइडेन थे उन्होंने प्लांट सेल पे काम किया था, स्वान जो थे उन्होंने एनिमल सेल पे काम किया था, ठीक है। और he also concluded based on his studies on plant tissues. Schwann जो है इन्होंने क्या कंक्लूड किया था अपनी स्टडीज़ के बेसिस पे, इन्होंने ये बताया था plant cell, plant tissue पे जब इन्होंने किया था, ठीक है, स्टडी जो, और ये कंक्लूजन दिखाया, बताया, निकाला that the presence of cell wall is unique character of the plant. इन्होंने भाई ये तो सेल सेल एनिमल सेल पढ़े थे और ये प्लांट जब भाई इनके फ्रेंड जो थे वो एनिमल सेल के बारे में स्टडी कर रहे थे तो उनसे पूछते होंगे ना, बताओ तुमने आ, मतलब प्लांट सेल के बारे में देखा तो क्या देखा, मैंने तो भाई एनिमल सेल में ये देखा। दोनों लो, लोगों ने डिस्कस किया होगा और बाद में जब इनको पता चला कि अच्छा एनिमल सेल में तो जो है कि आ, कोई वॉल ही नहीं होती है और प्लांट सेल में कोई वॉल पाई जा रही है, तो इन्होंने कंक्लूड किया the presence of cell wall is a unique character of the plant cell. एक यूनिक करेक्टर की अगर बात करें प्लांट सेल की तो क्या है, उनके पास क्या होता है, सेल वॉल होता है। On the basis of this, इस इसके बेसिस पे स्वान ने प्रपोज की थी, एक हाइपोथेसिस बताई थी that the bodies of animals and plants are composed of cells and product of cells. तो हाइपोथेसिस का मतलब उसके बारे में करके उन्होंने एकदम से पूरा वो नहीं पता लगाया था, एक हाइपोथेसिस बनाई थी। उन्होंने बताया कि जो प्लांट और एनिमल दोनों की जो बॉडी होती है वो बहुत सारे सेल और प्रोडक्ट्स की बनी होती है, ठीक है। तो ये जो स्लाइडेन और स्वान थे, ये दोनों लोगों ने क्या किया था, मिल के दोनों लोगों ने मिल के सेल थ्योरी बताई थी। तो अगर किसी ऑप्शन में ऐसा क्वेश्चन पूछ ले, क्वेश्चन पूछ ले कि सेल थ्योरी किसने दी थी, ठीक है, और उसमें स्वान का भी नाम हो, ऑप्शन बी में स्लाइडेन का नाम हो, ऑप्शन सी में किसी एक्स वाई जेड कोई किसी का नाम हो, और डी में स्वान एंड सिल्डेन स्लाइडेन दोनों का नाम हो, तो जो दोनों का रहेगा वही सेल थ्योरी, वही वाला ऑप्शन सही होगा। हुआ क्या था, मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि एक बार मैं ट्रेन में ट्रैवल कर रही थी और कोई एग्ज़ाम था, शायद वो पीजीटी और पीजीटी उत्तराखंड का एग्ज़ाम था, ठीक है, या किसी स्टेट का था। तो उसमें बहुत सारे मतलब स्टूडेंट थे, वो ट्रैवल कर रहे थे उसी ट्रेन में। तो ऐसा ही क्वेश्चन पूछ लिया था कि स्वान ने या स्लाइडेन ने अलग अलग ऑप्शन देखी या दोनों ने किसने सेल थ्योरी दी थी। तो आपस में वो लोग डिस्कस कर रहे थे कि स्लाइडेन ने प्लांट सेल दिया, स्वान ने एनिमल सेल दिया था, नहीं ये होगा वो होगा। तो उस उस समय मेरे दिमाग में ये स्ट्राइक किया था कि देखिए NCERT से ही क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं और लोग कहते हैं NCERT को कोई ज़रूरत नहीं है पढ़ने की, इसीलिए ज़रूरत पड़ती है, लोग कंफ्यूज होके। अब यही जब आप रेफरेंस बुक से पढ़ेंगे ना तो आपको ये स्वान और स्लाइडेन इतना समझ में नहीं आएगा जितना NCERT में अच्छे से इसने क्लियर एकदम अच्छे से बता दिया है, ठीक है, क्लियर कर दिया है। उसके बाद है next, this theory however did not explain, जो सेल थ्योरी थी वो एक्सप्लेन ये नहीं की थी कि सेल किस तरह बनती है। उन्होंने ये तो बताया था कि जो होती है कि एनिमल और प्लांट की एनिमल और प्लांट की जो बॉडी होती है वो बहुत सारे सेल्स से बनी हुई होती है और जो होता है वो प्रोडक्ट ऑफ सेल्स होती हैं। लेकिन ये नहीं बताया था सेल थ्योरी ने कि how cells were formed, कैसे बनी थी न्यू सेल्स, ये नहीं बताया था। तो ये हो हो गया तीसरे साइंटिस्ट, तीसरे और चौथे चार साइंटिस्ट हो गए जितना भी मैंने आपको इस वीडियो में बताया। अब है नेक्स्ट है, देखिए फिफ्थ जो है रूडोल्फ विर्चो। ये इन्होंने क्या बताया था, इन्होंने 1855 में सबसे पहले एक्सप्लेन किया था that cells divided and new cells are formed from pre existing cells, जिसको कि एक स्टेटमेंट इन्होंने दिया ओमनीज सेलुला ई सेलुला। तो जो चीज़ सेल थ्योरी में रह गई थी जिसमें ये पता नहीं चल पाया था कि सेल कैसे बनती है, रूडोल्फ विर्चो ने एक्सप्लेन किया था सबसे पहले, फर्स्ट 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 थे, ठीक है, ये फर्स्ट एक्सप्लेन सबसे पहले उन्होंने एक्सप्लेन किया था कि सेल्स जो होती हैं दैट सेल्स डिवाइडेड, सेल जो होती हैं डिवाइड होती हैं and new cells are formed from, जो पुरानी जो सेल होती हैं उसी से नई सेल बनती हैं, ऐसा इन्होंने बोला था। तो ये याद रखिएगा किसने बोला था, रुडोल्फ विर्चो ने बोला था। He modified the hypothesis of ये इनका क्या नाम था, Schleiden and Schwann, to give the cell theory a final shape. जो इन्होंने फिर जो हाइपोथेसिस दी हुई थी, क्या हाइपोथेसिस दी हुई थी कि जो all plants are composed of cells and products of cells, ये एक दोनों लोगों ने मिलके दी थी ना एक हाइपोथेसिस कि स्वान ने ही दी थी, स्वान ने दी थी। तो इसको इन्होंने, इसमें तो दोनों लिखा है, और उसके बाद इन्होंने फिर एक फाइनली जो है बताया कि सेल थ्योरी में जो आज हम जानते हैं सेल थ्योरी के बारे में, अगर आपसे कोई पूछे सेल थ्योरी के बारे में बताओ आज के ज़माने में, अगर वो मतलब आज का अगर व्यू देखें मॉडर्न, तो आज के टाइम में क्या बताया जाएगा, आप सेल थ्योरी को क्या बताएंगे, तो आप क्या बताएंगे, आप ये बताएंगे, क्योंकि उस समय तो भैया उन लोगों को पता नहीं था इतना, अब तो पता है ना, और लोगों ने आके बताया। All living organisms are composed of cells, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो सेल्स के क्या हैं, बने हुए होते हैं, एंड प्रोडक्ट ऑफ सेल्स, और ये दोनों को मिला दिया, ठीक है, अपना स्टेटमेंट भी मिला दिया इन्होंने, all cells arise from pre existing cells. तो सेल थ्योरी इन दो स्टेटमेंट को बताती है, ठीक है। तो हो सकता है कि ऐसा क्वेश्चन भी पूछ ले कि जो है कि ये जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सेल थ्योरी को बताता है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। NCERT में इतना ही दिया हुआ था हिस्ट्री के बारे में, अब ऑर्गेनेल के बारे में दिया है, ऑर्गेनेल भी मैं एक एक लेकर आऊँगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो ऐसे ही अच्छे से और पढ़ते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर करें। इस इस वीडियो को देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। बाय बाय।